इंडियन प्रीमेर लीग के चौदवे सीजन के लिए निला में चैनाई में जारी है दरहसल 222 अवे शौट लेस्ट प्लेयर्स में से 16 के लिए बुली लगाई जा रही है सावत अफरीका के आल राउंडर क्रिस मौरिस को राजस्तान रोयल्स ने 16.25 करोड रुपे में खरीदा है दरहसल वो इस लीग इतिहास के सबसे महेंगे खिलाडी बन जुके हैं और उन्होंने युबराज सिंग का रिकॉर्ड भी तोड़ दिया है जो सीजन 2015 में 16 करोड रुपे में खरीदे गए थे दरहसल मौरिस ने 218 P20 मैचों में 151.02 के स्टाइक डेट से 1764 रन बनाए साथ ही 270 विकेट भी लिये है राजिस्थान ने इन्हे ओल्ड राउंडर और फिनिशर के तोर पर लिया है दरहसल अगर अगर अब तक के बिखने वाले प्लियर्स की बात की जाए तो आस्ट्रेलिया ओल्ड राउंडर ग्लैन मैक्सुल को आर्सीवी ने 14.25 करोड रुपे में खरीदा है उनका बेस प्राइज दो करोड रुपे था पिछले सीजन में पंजाब किंग्स 11 ने उन्हें 10.75 करोड रुपे में खरीदा था वहीं इंग्लैंड की ओल्ड राउंडर वोईनली को चैने सुपर किंग ने 7 करोड रुपे में खरीदा उनका बेस प्राइज दो करोड रुपे था और इनने अब तक औरोबल 166 T20 खेले हैं जिनमें उन्होंने 3513 रन बनाए हैं और 110 बिकेट भी जटके हैं वहीं राजस्तान रॉयल्स के कप्तान रहे पॉस्टलाइब अल्यवाज स्टेफ स्मीट को दिली कैपिटल स्टीम ने 2.20 करोड रुपे में खरीदा उनकी बेस प्राइज 2 करोड रुपे थी पिछले सीजन में स्मीट की कीमत 12.50 करोड रुपे थी बांगलादेश के ओल्राउंडर साकीब अलहसन को 3.20 करोड रुपे में कॉलकाता नाइट रुपे थी उनका बेस प्राइज 2 करोड रुपे था शाकीब ने अब तक IPL के 63 मैचों में 746 रन बनाए और 69 विकेट लिए हैं शिवम धूबे को 14.40 करोड रुपे में राजिस्तान रुपे ने खरीदा उनका बेस प्राइज 50 लाक रुपे था इछले सीजन में आर सीबी ने उनने 5 करोड रुपे में खरीदा था इस वाल राउंडर ने अब तक 15 IPL मैचों में 179 रन बनाए हैं और 4 विक्रेट यह हैं तर आपको क्या लगता है हमारे कमेंट बॉक्स पर अपने सुजाव चरू रखें लडी न्यूस रूंकर पो